प्यारे बच्चों, आज का हमारा टॉपिक है गणितीय विवेचन और ये हमारे इलेवेंथ का सबसे इजी टॉपिक है, इसको अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले इसमें इम्पोर्टेंट चीज़ क्या होता है गणितीय विवेचन में, कथन। ये सारा बेस्ड है किस पर, कथन पर। कथन मीन्स कि स्टेटमेंट। अब स्टेटमेंट होता क्या है? स्टेटमेंट ये एक नॉर्मल सा वाक्य है, जैसे कि यहाँ पर एक एग्जांपल ये दिल्ली भारत की राजधानी है, तो या तो वो राजधानी होगी या तो नहीं होगी। मीन्स कि कथन या तो सत्य होगा या तो असत्य होगा, पर दोनों हो सकता है क्या? नहीं, है भी और नहीं भी, ये चीज़ नहीं हो सकता है ना। मतलब कि दिल्ली भारत की राजधानी है तो है, नहीं है तो डेफिनेटली वो नहीं है, यानी कि या तो वो ट्रू होगा या तो फॉल्स होगा, बट दोनों चीज़ें नहीं हो सकती। और कथन जैसे कि यहाँ पे पी क्यू आर दी है, वैसे ही हम लोग A B C D E F etcetera Z तक पूरा कुछ भी ले सकते हैं, वो आप पर बेस्ड करेगा कि आप क्या लेना चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल दिए हैं, उससे समझते हैं और अच्छे से। जैसे कि पृथ्वी सूर्य की ओर के, के चारों ओर क्या लगाती है, चक्कर लगाती है। ये एक कथन है और हमको मालूम है कि क्या है, सत्य है कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है। यहाँ पे अगर ऐसा बोल देता कि सूर्य पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाती, तो ये क्या होता, कथन असत्य हो जाता है, यानी कि फॉल्स हो जाता, ठीक है। अब हम आगे आते हैं, ऐसे ही कुछ दूसरे कथन पर देखेंगे। आ, अगर मैं यहाँ पे ये बोलूँ कि दल्ली राजहरा क्या है, एक शहर है, ठीक है, तो या तो वो सत्य होगा या तो वो असत्य होगा। तो दल्ली राजहरा एक शहर है क्या? हाँ, दल्ली राजहरा इज़ जो है वो एक सिटी है, शहर है, ठीक है। तो अपन इसको क्या बोलेंगे, कथन हमारा क्या है, सत्य है। आगे देखो यहाँ पे क्या दिखा है, two plus one equal to four, ये हो सकता है क्या? कभी नहीं हो सकता, इम्पॉसिबल है। टू प्लस टू is है ना, टू प्लस टू is four और two plus one equal to three आता है, है ना। तो ये क्या हो जाएगा, असत्य कथन है, ठीक है। अब आगे आते हैं, अभी हमने जो पढ़ा वो क्या था, एक सिंपल सेंटेंस था, ठीक है। जो हमारे स्टेटमेंट था वो एक सिंपल स्टेटमेंट था, या तो वो सत्य होगा या तो वो असत्य होगा, ठीक है। अब हम आगे क्वेश्चन में आते हैं, अनुरोधपूर्ण, है ना, यानी कि या फिर क्या बोलना चाहिए, आज्ञा सूचक। जैसे कि यहाँ पे देखो, यहाँ पे एग्जाम्पल में दिया है, मुझे एक गिलास पानी दो। क्या बोल रहे हैं, मुझे एक गिलास पानी दो, ठीक है। तो ये कैसा लग रहा है, अनुरोध, है ना। यहाँ पे क्या हो रहा है, अनुरोध हो रहा है, यानी कि वो आपको मांग रहे हैं ना, इसलिए क्या है, अनुरोध सूचक है। फिर क्या बोलता है, फल दुकान से कुछ फल ला दीजिए। जैसे कि जहाँ पे कैसा वाला कथन आ जाए, ला दो, ला दीजिए, कीजिए, है ना, इस टाइप का कुछ वर्ड आ जाए, है ना, तो फिर वो क्या हो जाएगा, अनुरोध पूर्वक, या फिर वो क्या होगा, आज्ञा सूचक। जैसे कि ये अपना गृह कार्य करो, ठीक है। अगर एक टीचर किसी बच्चे को ऐसा बोले कि अपना होमवर्क करके लाओ, तो वो फिर क्या है, वो आज्ञा सूचक है कि मैं तुमको आ, ये बोल रही हूँ कि ये चीज़ करके लाओ, ठीक है। तो वो क्या है, आज्ञा सूचक, और ये था अनुरोध वाला, ठीक है।
अब यहाँ पर देखो इस वाले वाक्य में क्या लिखा है, तुम कैसे हो, फिर यहाँ पे क्या है क्वेश्चन मार्क, तुम कहाँ जा रहे हो, फिर क्वेश्चन मार्क, ठीक है। क्या प्रत्येक समुच्चय परिमित समुच्चय है, क्वेश्चन मार्क, ठीक है। मतलब कि जब आ, इसको कैसे पहचान होगा, प्रश्नवाचक चिन्ह का पहचान कैसे होगा, यहाँ पे <clears throat> पीछे में क्या है क्वेश्चन मार्क हो या फिर ऐसे बाहर ऊपर में लिखा जाए क्या, है ना, मतलब वो वो पूछेगा तुम्हारा पेन है क्या, है ना, तुम कौन हो, तुम कहाँ जा रहे हो, क्यों बैठे हो, है ना, इस टाइप का क्वेश्चन। अगर वो आपको ऐसा क्वेश्चन से रिलेटेड हो कि आपको क्वेश्चन कर रहा है कोई, तो फिर क्या होगा, प्रश्न सूचक कथन हो जाएगा, सॉरी प्रश्न सूचक हो जाएगा। वो कथन होगा क्या नहीं, ये क्या है क्वेश्चन है, कथन है क्या नहीं। कथन कैसे होता है कि वो कोई चीज़ है, है ना, तो वो क्या है कथन है। जैसे कि हमने बताया था कि बालोद दली राजा जो है बालोद जिला के अंतर्गत है, ठीक है, आता है, तो वो क्या है एक कथन हो जाएगा, स्टेटमेंट हो गया ना ये। लेकिन ये क्या है, ये प्रश्न सूचक वाक्य है, ये क्वेश्चन है, ये स्टेटमेंट नहीं है। अब आगे आते हैं, वाक्यों पर विचार कीजिए। देखो भगवान आपकी रक्षा करें, ये ब्लेसिंग दे रहे हैं आपको, है ना, और <clears throat> तो ये क्या है, ये दूसरा, ये कथन है क्या नहीं, ये कथन नहीं हो सकता। यहाँ पे मैं ब्लेस दे रही हूँ कि भगवान आपकी रक्षा करे, ठीक है। ऐसे ही कुछ और, अगर जब हम किसी का आशीर्वाद लेते हैं तो हमको जो भी खुश रहो ऐसा कुछ आशीर्वाद देते हैं, तो वो जो आशीर्वाद या फिर जो ऐसा बोलते हैं वो एक कथन है क्या नहीं, वो भी स्टेटमेंट नहीं है। वो क्या है, अपनी एक सेंटेंस है, वो वाक्य है, बट वो कथन नहीं है। अब आगे देखते हैं नोट, अगर इस टाइप का क्वेश्चन कर दे, जैसे कि आज कल, बीता हुआ कल, इस टाइप का, जैसे कि आज कौन सा वार है, मंगलवार मान के चलो, है ना, तो आज मंगलवार है, तो ये क्या होगा, स्टेटमेंट हुआ क्या नहीं, ये स्टेटमेंट नहीं है, ये एक नॉर्मल सा सेंटेंस है कि आज मंगलवार है और कल बुधवार होगा, ठीक है। तो ये भी क्या स्टेटमेंट है क्या नहीं है, ये एक नॉर्मल सा वर्ड है या वाक्य है, है ना, ये एक सेंटेंस हो जाता है। अब आगे आते हैं, अब हम आते हैं सत्यता सारणी, इसको कैसे बनाई जाती है, है ना। तो सत्यता सारणी होती क्या है, यानी कि ट्रुथ जो टेबल है वो होता क्या है, तो उसको देख लेते हैं। जो सत्यता सारणी होती है, ट्रुथ टेबल जो होता है, वो क्या करता है कि वो अलग-अलग स्टेटमेंट, बहुत सारे स्टेटमेंट, एक या, या तो एक से ज़्यादा स्टेटमेंट क्या करता है, हमको सारणीबद्ध करके देता है, है ना। सो या फिर हम उस जगह पर क्या करेंगे, सबको सारणीबद्ध कर सकते हैं, वो क्या कहलाता है हमारा स्टेटमेंट, सॉरी ट्रुथ टेबल कहलाता है। जैसे कि यहाँ पर हम एक कथन लिए, है ना, तो ये एक कथन में ये, ये कथन ट्रू है और ये फॉल है, ठीक है, ट्रू और फॉल। जैसे दो कथन, जैसे कथन लेंगे वैसे ही डिब्बों की संख्या बढ़ती जाएगी, है ना। तो एक बार कथन क्या होगा, ट्रू होगा, एक बार कथन फॉल होगा, क्लियर। एक कथन के लिए, एक स्टेटमेंट के लिए यहाँ पे कितने स्टेटमेंट हो गए, दो कथन है, दो स्टेटमेंट है, तो दोनों स्टेटमेंट में एक बार क्या होगा, वो ट्रू होगा, एक बार फॉल होगा, क्लियर। लेकिन एक बार ट्रू एक बार फॉल, तो एक बार ट्रू दोनों एक एक बार ट्रू होगा, दोनों एक बार फॉल होगा। कभी ऐसा भी होगा कि ये वाला ट्रू होगा और ये वाला क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। और कभी ऐसा भी होगा कि ये कथन क्या हो जाएगा, फॉल्स होगा और ये ट्रू हो जाएगा, है ना। इसलिए यहाँ पे कितने टेबल बन जाएंगे, चार। करके देख लेना, ये ट्रू ये भी ट्रू था, ओके। अब ये ट्रू है लेकिन ये फॉल्स हो गया। अब क्या है, ये ट्रू है लेकिन ये वाला फॉल्स हो गया। तो इसके कितने का, इस स्टेटमेंट के कितने टेबल बन जाएंगे यहाँ से, ये चार, है ना। अब यहाँ पे आओ, अगर हमको तीन कथन दे दिए गए हैं तो कितने बनेंगे, आठ बनेंगे। देखो पहले ये ट्रू होगा, तीनों एक साथ ट्रू, फिर ये दोनों ट्रू, ये फॉल्स, है ना, ये ट्रू ये दोनों फॉल्स, ऐसा टाइप में। तो इसको कैसे लिखते कैसे हैं ये बता रही हूँ, है ना। पहले आप एक साथ ट्रू लिखेंगे, देखो एक साथ ट्रू लिखा, एक साथ ट्रू लिखा, और यहाँ पे भी देखो लाइन से लिखेंगे, इसमें आगे पीछे दे दिया लेकिन लाइन से ट्रू लिखना फिर लाइन से फॉल्स लिखना। टेक्निक बता रही हूँ लिखते कैसे हैं ना। तो फर्स्ट कथन में चार ट्रू चार फॉल्स, क्लियर। सेकंड कथन में दो ट्रू दो फॉल्स, अगेन दो ट्रू दो फॉल्स। थर्ड कथन में एक ट्रू एक फॉल्स, एक ट्रू एक फॉल्स, एक ट्रू एक फॉल्स, अगेन एक ट्रू एक फॉल्स। ये ऐसा कथन लिखने का तरीका है, इससे कन्फ्यूज़न नहीं होता है। अब हम बात करेंगे निषेधन या फिर निषेधात्मक कथन, नगेशन स्टेटमेंट। ये नगेशन स्टेटमेंट क्या होता है, जैसे कि मैं, मैं एक कथन ली थी मैंने कि दल्ली राजहरा क्या है, एक शहर है। तो दल्ली राजहरा एक शहर है, ये हमको क्लियर है। लेकिन अगर मैं निषेधात्मक की बात कर लूँ, है ना, तो निषेधात्मक मतलब कि वो कथन को क्या बनाना है, उसका नकारात्मक चीज़ लिखना है, या तो मतलब उसको असत्य प्रूफ करना है। वो सत्य है हमको मालूम है, बट अगर वो असत्य बोल दिया जाए, यानी कि दल्ली राजहरा एक शहर नहीं है, तो वो क्या होगा, असत्य हो जाएगा, है ना। वो कथन क्या हो जाएगा, असत्य। और असत्य कथन को क्या बोलते हैं, नगेशन बोलते हैं। और जो नगेशन का जो साइन होता है ना बच्चों, वो देखो कथन मान लो कि ये पी हमारा कथन क्या है, दल्ली राजहरा एक शहर है। अब इसका नगेशन लिखना है तो कैसे लिखेंगे, दल्ली राजहरा एक शहर नहीं है, तो नहीं है मीन्स कि ये, ये जो साइन लगा है ना ये वाला, ये हमारा होता है नगेशन का साइन, ठीक है। इसको not, not कहा जाता है, ये नगेशन का साइन है। और पी is equal होगा किसके, इसके, ये, क्योंकि एक बार not again not करेंगे तो वही आ जाएगा जो था, इसलिए यहाँ पे देखो ये दिया हुआ है, ठीक है। एक नगेशन not sign, फिर अगेन not करके इक्वल होगा किसके, पी के। हमारा कथन वापिस से सत्य हो गया, यानी कि जैसे कि दल्ली राजहरा एक शहर है, फिर मैं बोली दल्ली राजहरा एक शहर नहीं है, फिर मैं बोली हूँ दल्ली राजहरा एक शहर है, तो ये और ये इक्वल हो गया ना, वहाँ से ये आ गया। अब यहाँ पर देखो तीन और ये क्या है, निषेधात्मक वक्त, मैंने इसके पहले बताया था कि नॉट वाला, वहाँ से देखो तीन और चार का योगफल क्या होता है, नौ है, ठीक है। तो हमको मालूम है कि तीन और चार का योगफल नौ होता है क्या, कभी नहीं होता है। तो ये क्या है, ये क्या है, गलत है, है ना। तो ये पहले तो कथन हमको असत्य है पता चल गया है ना। अब क्या बोल रहा है, निम्नलिखित कथन में निषेधन लिखिए, निषेधन लिखिए मीन्स कि हमको क्या बताना है इसको, नॉट. तो यहाँ पे है बोला है, हालांकि कथन हमको पता है गलत गलत ही है, लेकिन हमको क्या करना है, इसमें निषेधन बनाना है। तो क्या लिखेंगे, तीन और चार का योगफल नौ नहीं होता है, ये लिख दिया। या फिर ऐसे लिख देंगे यह असत्य है कि तीन और चार का योगफल नौ है, ठीक है, मैंने बता दिया कि यह असत्य है। अब उसके बाद ये क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, और जांचिए कि क्या परिणामी कथन सत्य है। तो परिणामी कथन क्या है, असत्य है, ये आप लास्ट में लिखेंगे। अब हम बात करेंगे मिश्र वाक्य या फिर संयुक्त संयुक्त कथन की, ठीक है। जैसे कि तो स्टेटमेंट, ये मिश्र कथन है ना, कंपाउंड स्टेटमेंट होता क्या है, तो दो स्टेटमेंट को क्या करके मिक्स करके, यानी कि ना दो सरल स्टेटमेंट रहेगा, कोई भी दो सरल स्टेटमेंट है ना, उसको मिक्स करके क्या है एक वाक्य बनाए और बीच में क्या लग जाए और या फिर या, इस टाइप का वर्ड लग जाए तो वो क्या होगा, मिश्र कहलाएगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि आकाश नीला है और घास हरी है, दो स्टेटमेंट क्या है, आकाश नीला है हमको ये मालूम है, और सेकंड क्या है, घास क्या है, हरी है। तो उसके बीच में मैंने क्या लगाया, दोनों को मिक्स एक साथ लिखना है, मिला कर लिखना है। तो मैंने क्या लिख दिया कि आकाश नीला है और घास हरी है, क्लियर। वैसे ही सेकंड हमारा वाक्य है कि वर्षा हो रही है और ठंडी भी लग रही है, ठीक है। तो अपन क्या बोलेंगे, वर्षा हो रही है और ठंडी लग रही है, ये बोल सकते हैं। तो ये हमारा क्या होगा, मिश्र कथन या फिर संयुक्त कथन। अब देखो अपवर्जित कथन या फिर अंतर्विष्ट कथन है ना, दोनों एक्सक्लूसिव और और इंक्लूसिव और, ये दोनों में डिफरेंस क्या है, ठीक है। इसमें भी संयुक्त कथन का एक ही रूप है, ये भी एक संयुक्त कथन है, बट इसमें संयुक्त करने के लिए जैसे कि हमने P और Q दो कथन लिया, तो P और Q कथन के बीच में क्या लगा या, इसमें भी वही होगा, P और Q कथन के बीच लगेगा या। बट अब इसमें दोनों में डिफरेंस क्या है ये बता रही हूँ। जैसे कि हमारा जो P कथन है, है ना, कोई स्टेटमेंट P है वो और सेकंड Q, दोनों ही स्टेटमेंट है, लेकिन घटता है क्या, कोई एक कथन कथन क्या होगा, घटेगा। घटेगा मीन्स कि एक कथन क्या होगा वहाँ पर काम करेगा, तो वो क्या है, एक्सक्लूसिव है। मीन्स कि P और Q में से कोई एक कथन क्या है वर्क करेगा और सेकंड कथन क्या है ब्रेक रहेगा, स्किप हो जाएगा, तो फिर वो क्या है एक्सक्लूसिव और है। अगर इंक्लूसिव की बात करें तो ये दोनों कथन क्या है एक साथ घट भी सकते हैं और है ना, दोनों एक साथ घटेंगे, यानी कि दोनों एक साथ वर्क करेंगे, दोनों कथन, दोनों स्टेटमेंट, तो फिर वो क्या होगा अंतर्विष्ट, यानी कि इंक्लूसिव। मीन्स कि यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया हुआ है, विद्यालय, ये विद्यालय वाला विद्यालय बंद होगी यदि छुट्टी है अथवा रविवार है, यानी कि विद्यालय तो बंद होगा ही और छुट्टी छुट्टी का दिन है बट रविवार भी है, है ना। तो यहाँ पर देखो क्या बोल रहे हैं, ये क्योंकि जो विद्यालय है वो छुट्टी के दिन तो बंद होगी ही डेफिनेटली, और रविवार को तो बंद होता ही है, ये हमको मालूम है, है ना। इसलिए ये क्या हो जाएगा, अंतर्विष्ट कथन हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल कि दो रेखाएँ एक दूसरे को एक बिंदु पर काटती हैं या फिर समांतर होती है, तो इसमें से एक कथन ही घटित हो सकता है कि दो बिंदु जो हैं, है ना, दो रेखा दो रेखा एक दूसरे को काटेगी, है ना, और एक बिंदु पर मिलेगी, ठीक है। तो अगर वो एक दूसरे को कट कर रही है तो वो समांतर हो सकती है क्या? नहीं हो सकती। इसलिए एक चीज़ क्या है, घटेगा, यानी कि क्या है ये एक्सक्लूसिव और है, तो ये क्या है, अपवर्जित कथन हो जाएगा। अब यहाँ पर देखो प्रतिधनात्मक कथन या फिर कंट्रा कंट्रा पॉजिटिव कथन, ये होता क्या है, यानी कि हमारे पास दो स्टेटमेंट है, जैसे कि पी और क्यू दो स्टेटमेंट है। यदि पी और क्यू है ना, यदि पी तो क्यू, प्रतिधनात्मक कथन क्या है, यदि पी नहीं तो क्यू नहीं। मीन्स कि हमारे पास दो कथन है, इसमें ये बोलता है कि यदि हमारा फर्स्ट कथन है जो भी है तो क्यू भी है, बट अगर सेकंड कथन हमारा सत्य नहीं सत्य नहीं है तो फिर जो पहला कथन है वो भी सत्य नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल, केले का पेड़ फूलेगा, अच्छे से सुनिएगा मैं क्या बोल रही हूँ, केले का पेड़ फूलेगा यदि वह एक माह तक गर्म बना रहेगा। क्लियर, ये है हमारा वाक्य, सॉरी ये हमारा क्या है, सेंटेंस है। तो इसमें क्या लग रहा है, यदि और ये लगा ना, यदि केले का पेड़ फूलेगा यदि वह एक माह तक गर्म रहेगा, ठीक है, ये हमारा स्टेटमेंट हो गया। अब मैं क्या बोल रही हूँ, अगर वो एक माह तक गर्म नहीं बना रहा तो केले का पेड़ फूलेगा क्या, नहीं फूलेगा, ठीक है। इसलिए ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा कंट्रा पॉजिटिव स्टेटमेंट। क्लियर। फॉर ये एग्जाम, ये देखो ये वाला एग्जाम्पल है ना ये, और यहाँ पे देखो जब कभी वर्षा होती है यातायात में अवरोध उत्पन्न होता है। क्लियर, जब कभी वर्षा होती है यातायात में अवरोध उत्पन्न होता है, ठीक है। अब देखो ये था यहाँ से, अब इस इस कथन को पहचानने का क्या तरीका है, ठीक है। तो यदि वर्षा नहीं होगी तो यातायात में अवरोध उत्पन्न नहीं होगा, या फिर ऐसे बोल सकते हैं यातायात में अवरोध उत्पन्न नहीं होगा यदि वर्षा नहीं होगी, यानी कि ये हमारा जो कथन है वो क्या हो गया, कंट्रा पॉजिटिव कथन है, स्टेटमेंट है, ठीक है, प्रतिधनात्मक स्टेटमेंट है, यानी कि दोनों एक साथ वर्क करेंगे, है ना। अगर ये होगा तो ये डेफिनेटली होगा, है ना। जैसे कि केले का फूल फूलेगा, कब फूलेगा, यदि ये ऐसा होगा, ठीक है। यातायात में अवरोध कब होगा, जब वर्षा होगी, ठीक है, जब कभी वर्षा होगी यातायात में अवरोध होगा। या फिर दूसरा सेंटेंस देख लेते हैं यहाँ से ही कि आपको नौकरी, ये वाला, आपको नौकरी यानी कि काम, काम मिलने का तात्पर्य अंतर्भाव है, कि आपकी विश्वसनीय विश्वसनीयता अच्छी है। इसका मतलब ये कि आपको नौकरी मिल गई है, इसलिए आपकी विश्वसनीयता अच्छी है। अब आप हो गए हैं थर्टी के और आपके पास नौकरी नहीं है तो फिर ये होगा क्या? नहीं होगा। यानी कि आपको नौकरी नहीं मिली है तो आपकी विश्वसनीयता होगी क्या? नहीं होगी। ठीक है, अब आगे आओ। अब हम पढ़ेंगे ये लॉजिकल तार्क तर्क संयोजक है ना, लॉजिकल कनेक्टिव्स, ये हम लोग पढ़ेंगे। ये नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे।